पादन में एक तो सीट चेश सीट मैथट है और दूसरा है सीट से पहले आप उसकी कन्द तयार करने और फिर कन्द से आप बीज तयार करें तो यह समस्त पक्रिया एकजनल पक्रिया है इसमें हम क्या करते हैं सुरू में कि जो लाबकारी पक्रिया है वो सीड से बीज से कंद और कंद को ट्रांस्प्लांट करके जब हम बीज बनाते हैं तो इसमें भौतिक सुद्धता और आनुवांसिक सुद्धता दोनों बनी रहती है तो आपको पता ही है किसान भाईयों को कि जब गाजर का हम बीज उत्पादन सुरू करते हैं तो पहले बीज से हम नरसरी तयार करते हैं नरसरी मतलब मेंडों पे हम गाजरों को कंद तयार करने के लिए लगाते हैं और उस समय जब हम लगाते हैं तो ये प्रयास करते हैं कि मे में क्या ध्यान देना होता है संकुल आकार की कॉनिकल टाइप हो और एक जैसी हो उसका जो डाया हो करीब करीब कि दू से सबा दो इंच का हो इस तरीके के गाजर का हम रिजेक्ट करते हैं नीचे से जड और दो इंच उपर से ये इसका सही तरीका है कि चैन करने का और इसको काट लिया उचे बेड़ पे लगाते हैं और जब उचे बेड़ पे लगाते हैं तो पानी का बहुत ही कम ही प्योग में बहुत बढ़िया कराब होती है कि वह बेठ की चौराइी जो फ़ी बाद उसमें 1.5 फिट की नाली निकलती है दोने तरफ चे इंच के करीब उंचाई ही इसकी हो जाती है बेठ की और जो पानी हम ज़ब लगाते हैं तो यह नालियों में जाता है और जब इसको लगाते हैं, तो ध्यान देने की बात यह है, कि इसकी समुचिती जर, यह भाग है, यह पूरा का पूरा इसमें डबना चाहिए, और सिर्फ यह बाहर रहेगा, आप देखिए, यह बिल्कुल पर्फेक्ट रंग से हैं, सही रंग से लग गया है, और उसमें जो पौदे से पौदे की दूरी हम 30 के करीब रखते हैं, और लाइन से लाइन की दूरी हम करीब 60 cm रखते हैं, गाजर में 800 मीटर के दाएरे में दूसरी फसल नहीं होनी चाहिए, खासकर गाजर बीज उतपादन की फसल नहीं होनी चाहिए, और जल का निकास की बिवस्ता ठीक तो इस तरीके जो हम करते हैं तो हमारा उत्पादन बहूत अच्छा होता है इसके प्रयास हम वी ये भी करते हैं, इस में रोगिंग करते हैं अगर कहीं हमको कोई पोढ़ा दिखाई देता है जो की बोई परजाती के अत Liberty लगता तो उसमें कई बार हमको इस तरीके से बांज पौधे मिलते हैं इन पौधों को तुरंत निकाल देना चाहिए और इनको फेक देना चाहिए या कई बार क्या होता उसमें बाइरस लगा होता हुआ उन पौधों को उखाड़ ले और नीचे गढ़ों में कहीं दबा दे तो इस जिससे की हमारे वीजूत पादन में कोई असुद्धी ना हो अगर हम मदुमक्खी की कालोनिया रख सकते हैं तो वीजूत पादन के उसका 10% प्रभावतों मुख्ते पड़ता ही पड़ता है इस तरीके की जरी जब हम फसल देखते हैं तो उसमें करीब 12-14,000 काजने लगान चाहिए और जो बहुत छोटा अंबल नीचे होता उसको हम बीज के लिए उपयोग नहीं करते हैं और इसको तोड़ने के बाद सुखाने के बाद इसको जब हम इसकी रगडाई करते हैं तो यह बीज अलग हो जाते हैं और वो ग्रेडिंग करके उसको पैकिंगों में करके इसका हम बीज उत पादन ले सकते हैं एक एकर से करीब करीब दो से धाई कुंटल बीज हमको मिल जाता है